हेलो दोस्तों नमस्कार डग फर्मिंग आठमा दिन में आप लोगों का स्वागत है देखिए अभी हमने ये बदक लोगों को खाना अगरा दिया है और इस पेशल जो है आज का जो टॉपिक है ये बदक लोगों को बहुं जादा पानी की रिक्वार्मेंट पड़ रही थी द कि वह वाला जगह है यहां पर मैंने अलग से यहां पर एक जो अपन पोल्ट्री वाले लोगों देते हैं जो आटोमेटिक ड्रिंकर जो होता है इसको मैंने यहां पर आज सेटिंग किया है दोस्तों वहां पर जो है बाल्टी लगा हुआ है वो जैसे कि आपको मैं दिखाता यह देखे यहां पर यह बाल्टी लगा हुआ है यहां से मैंने करेक्शन किया है और डारेक्ट यहां पर नीचे तलाब में लेकर कि आ गया है अब यह यह लग पी रहे हैं थोड़ा मुड़ा इस जगह पर गीला होता है तो भी चलेगा क्योंकि यह वालो जो जो कॉर्णर है यहां पर मैं खड़ा हूं बोलकर के अभी यहां पर सब कोई है क्योंकि इनको जो है डाना ठीक हुआ है जहां पर आप जाएंगे दोस्तों वहां पर यह सब एक जगह में इकठा हो जाते हैं दिखिए कैसे मेरे इर्द गीर्दे पूरे दरब से सभी का पेट भरा हुआ है उस हो सकता है इनको क्योंकि यह जावस से खा लेते हैं बॉलर फीड जो हम श्रू में देते हैं दोस्तों तो उसमें हम पानी उनींगी ला करते तो बनता है नहीं प्रोटीन वगैर हम मिला देते हैं जैसे कि आयरन टॉनी कहँं हुआ या कल्शियम हुआ तो उससे क्या है दाने करके बदट फार्मिंग में पानी का खास ध्यान रखना है दोस्तों पानी जो है मैंने कैसे लगाया है भी बाहर जाकर के बाल्टी में आप लोगों को दिखाऊंगा आठमें दिन में इसका जो है मॉटलेटी जो है टोटल तीन से चार दिन तक हुआ दोस्तों उसके बाद मॉटलेटी जिख रहा है वो बच्चे छोटे थे ग्रोथ नहीं कर पाए हैं इसलिए हुआ है मैं तो फिर इनको कोई दिक्कत नहीं होता मेरे ख्याल से और आज अगर हम इसकी कैलकुलेशन के बारे में बात करें तो देखिए ये टोटल 15 दिन में दो कट्टा खाएंगे ए बीच भीच में घर का फीड भी दे करके आदत करता हूं उसके बाद भी इनका सरीर देखिए कितना मस्त है एकदम हैं तो आप चाहें तो अपने कम खर्चे में आठवे दिन के बाद आप चाहें तो इसमें खाने में परिवर्तन कर सकते हैं कि इसमें देखे कोई कई डक जो है ग्रोथ नहीं कर पार हैं यह चोटे से छोटा रहे गया है बीच चुम रहे हैं अभी हम क्या करेंगे यह यहांपर हम जाली लगा करके इसको अलख सेसे करेंगे इस एरिये को मतलब यहां पर ज़ो बच्चे भोष नहीं कर पार रहे हैं यह जो दो कॉलम् और उसके साथ में उदर से लेकर कर की जाएंगे वहां पर हम इनको घहर देंगे वो वाला एक छोटा है ऐसे करके कुछ-कुछ बच्चे जो हैं ग्रोथ नहीं कर पा रहे हैं ये तो बिल्कुल ही छोटा है दोस्तों एकदम उसके साथ में ये तो अभी डंग से चल भी नहीं पा रहा है देखिए अगर हम उसका अभी ख्याल नहीं रखेंगे तो एक-दो दि सब्सक्रिस हैं लोग आपको देना है दोस्तों to direct की मिदंदल है् पाराट में भी दे सकते हैं अब कि इंको एक सब्सक्राइब कर दियाका में सबावा Rochester से उसके साथ में कोड़ा कि द्धान की भूसी जो इस्तमाल होता है बड़ा वाल राइस मिल में धान का जो मल निकलता है चोटा-चोटा जिसमें चावल के कंकड रहते हैं वो ठोड़ा से ले सकते हैं और उसके साथ में आप थोड़ा से विटामिन प्रोटीन जो भी आपको देना चाहें साख सब्जी यह अभी आप डाल सकते हैं तो ऐसा करने से देखिए अभी मेरे पीछे आ रहे हैं क्योंकि इनका अधा पेट भरा हुआ है ज़रूरी है दोस्तों इनका अधा पेट भरा होना क्योंकि अगर पूरा पेट भरेगा तो फिर यह डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे यह आपको दि सब्सक्राइब आप ले सकते हैं उस से कटिंग करके भी आप इनको सकते हैं अब समय आगया है इनको हल्का खिलाने का लेकिन ध्यान रहे दोस्तों इनकी प्रोटीन और में कोई कमी ना हो क्योंकि प्रोटीन में अगर कमी होगी तो पिर इनका जो ग्रोथ रेट हैं तो कम हो जाएगा और इनमें बिभ्वांइन दिखने लगेंगी अभ जैसे में आगे और बढ़ूंगा देखे अगा सारे बदग मेरे पिछे पिछे आने लगे हैं इनको लग रहे हैं कि मैं आगे चलके और इनको दाना अगरा दूंगा एक लाइन से देखे कैसे लोग आ रहे हैं ज्यादा अगर मैं इस्पीड में ना चलू तो यह लोग पैर पैर में आ करके रूख जाएंगे देखे यह यह तो नजा रहा है यह बहुत ही खतरनाक नजा रहा है दोस्तों वक्त पड़े तो हम देखे लाल्टेन अगरा भी रखे आं यहां पर जाते लोग इसे मेरे पीछे पीचे आ रहे हैं यहाँ का मोशल में बहुत ही शुहाना है दोस्तों अभी बहुत जादा गर्मी लग रही है इतना गर्मी है कि मत पूछिए लेकिन इसके उपर में एक पटाओं में टर्की और गिनी फाल अगर होने की वज़र से यह बहुत थंड़ा और अच्छा लग रहा है यह वाला जो जगह है और आसपास में मेरे यहां तो पानी खतम कर देते हैं दाना तो यह लोग 10-15 मिनट के अंदर चट कर जाते हैं हमने अभी इनको दिन में दो ही बार दाना देना शुरू किया था सुबह और एक साम लेकिन आप जो यह हेल्दी हो गया है बड़े हो गया है तो दोपहर का जो बीच का जो है यह होम फूड हम पानी देते हैं अभी इनका होम फूड का समय था इनका होम फूड हो गया है सुबहरे एक बार नास्ता हो गया है और दोपहर का खाना हो गया आप साम को फिर सिधा दाना देंगे और पानी तो आज हमने अटूमेटिक लगा दिया है जैसे कि आपको अभी हम दिखाएंगे और डीटेल में कि पानी को हमने कैसा लगाया है वैसे ही अगर आप 4-6 मुर्गियां पाल रहे हैं दोस्तों और बार-बार आपको पानी देने का जहनजट रहे किसी जगे पर तो भी आप ऐसा बना सकते हैं देखा देखी हम आपको ले चलते हैं पानी की ओर यह हमने पहले बनाया था दोस्तों देखे एक ड्रम ले लिया है ड्रम काट करके पूरा उस पर हमने यहां से नट टाइट कर दिया है जैसे कि सिंटेक के टंकी में रहता है यह अलग से दुकान में मिलता है दोस्तों खरीदने में यह नल प्रेटी हो चुका है पर यह नल जो ह यहां पर जब आप यह पाइप लेने के लिए जाते हैं किसी भी दुकान में तो उस पाइप के साथ में यह नोजल अलग से आता है दोस्तों डारेक्ट यह इसमें एक इंची रहता है इसमें फीट हो जाता है और फिर यह पतली सी यहां पर एक दो तीन चार चार धारी की बोड़ा से टाइट रहता है क्योंकि नीली वाली टाइट एक बार अगर इस नोजल के अंदर डाल दिया जाता है दोस्तों तो इतना फूल टाइट हो जाता है कि निकलता नहीं है तो मैंने रिमोवल के लिए वहां साप सफाई के लिए वहां पर उस टाइप को डाला हुए और यह देखिए यह अंदर से मैं दिखा रहा हूँ आप लोग को इस टाइप का अब यह पानी जो है यहां पर मैं एक बोरा लगाऊंगा और उस बोरा को गिला कर दूँगा ताकि यह पानी ठंड रहे उपर से कचड़ा उचड़ा नहीं गिरे बोल करके मैंने यहां पर ऐ जाएं तो इसमें बीस पचास सव मुर्गियां भी रख सकते हैं और इसको आप कहीं भी एसेंबल करके खोल करके ले जा सकते हैं पानी देने की जंधट से आप मुक्त हो जाएंगे इसमें आप चाहें तो मेडिसिन अगर भी मिला करके दे सकते हैं पानी नीशे खतम हो है तो ठीक है दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं नेक्ट वीड़ो पर धन्यवाद है आप पर भी एक बोटल ड्रम ऐसे काट करके लगा रखा है देखिए पूरा सिस्टम बाइस है यह कचड़ा मत गिरे बोलके उपर से मैंने बोरा बांद दिया है जबकि धकन ह है तकन में आप कितना भी कबजा लगा ले दोस्तों वह खराब और सड़ी जाता है तो उसको जैसे तैसे बैठा करके हमने बोरा लगा रखा है ताकि उसमें कचड़ा ना गिरे और उसके साथ में यह इस टैप का हमने पाइप का सिस्टम दे रखा है इसमें भी सेम वही सिस रखता पढ़ती रहती है तो यहां से हमको ताजा पानी लेना रहता है एक बार यह बोर चलता है तो पिर हमको यह ताजा पानी यहां से ले करके सब तरब देना होता साब यहां तो इतने सारे अगर जानवर हैं तो इस टाइब का अगर ड्रम में आप पानी के सुविधा ना रखेंगे तो कैसा रहेगा बताईगे यह देखें यह टर्की यह टर्की भी रायपूर जाएगा दोस्तों 11 तरीक को आज 8 ना हो गया है इसके बाद फिर नेक्स्ट बेच भी आएगा यह बहुत ही बढ़िया अच्छे में है यह अगर आप लोग को भी लगे टर्की बच्चा तो बिल्कुल बताएं अब यह रनिं तर्की बहुत अच्छा है तर्की कंफे में कैसे पालंकिया जाता है तर्की क्या-क्या आवाशकत होती है तर्की कैसे पाले आप तर्की कितने तिन मैं अणडे देते हैं सब सवाल का जवाब आपको हमारे यूटूब में मिल जाएगा अब पूरा प्लेलिस्ट बना रखे हैं टर्की की आप जा करके उसको देखिए खाली खरीदी बिक्री और पर्चेस रहे तो बिल्कुल आप हमसे संपर्क किजिए ध्यान रहे दोस्तों कम से कम 15,000 का माल लेना जरूरी है और उसके साथ साथ में ट्रांस्पोर्टेशन अलग लगेगा और कहना चाहिए कि पेमेंट जो है एडवांस है दोस्तों पेमेंट एडवांस करना पड़ेगा आप लोगों को तभी यहां से माल नहीं लेगा यह सारी बाते मैंने यूटूब में किलियर कर दी आ कि उनसे आप लेंदेन पर्चेस कीजिए और यह देखिए हमारा कबुतर का सेट अप यह हमने एक नया अमरीकन फीमेल लेकर के आया है देखिए जबरजर साइज में हैं बहुत बड़े साइज में है यह अमरीकन फीमेल अभी इनकी मीटिंग अगरा चल रही है अभी अगर अदर फादर यह यहां पर है कि मैं पानी पर कोश्चेस कर ञ tuna रहे हैं लेकिन पानी आनी रहाता था व Hilli को मैं थोड़ा सा उठाना पड़ेगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नाइक टूडियो में